दोस्तों javascript के इस फ्री कोर्स में आप सबका स्वागत है, जहां पर आज हम सीखेंगे इन्वर्टेड कंप्लीट पिरामिड कोड करना। लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि कैसे आप कंप्लीट पिरामिड को कोड करते हैं और आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे आप इन्वर्टेड कंप्लीट पिरामिड को कोड करेंगे। एंड बिलीव मी कि बहुत ही ज़्यादा इजी होने वाला है। एंड I hope कि अगर आपने पिछला वीडियो देखा होगा तो इस प्रैक्टिकल को आप ऑलरेडी करके देख चुके होंगे, बट अगर फिर भी इसमें डाउट रह गया है तो आज के इस वीडियो के बाद क्लियर हो जाएगा। मेक श्योर कि आप इस वीडियो को पूरा देखें और एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे कि अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और अगर अच्छा नहीं लगे तो वीडियो को डिसलाइक करें। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं इस वीडियो को। अब यहाँ पे सबसे पहले ध्यान देते हैं इसके स्ट्रक्चर पे। जैसा कि मैं हमेशा आपसे कहता हूँ कि जब भी आप star pattern डिजाइन कर रहे हैं या कोड कर रहे हैं तो उसमें मेन टर्म है कि आपको क्या क्या चीजें करनी है या करनी पड़ेंगी इस कोड को करने के लिए, उस पैरामीटर को आप समझें। एग्जाम्पल के लिए सबसे पहले हम इसमें समझते हैं कि ये जो लूप है वो कितनी बार चलने वाला है इसमें, क्योंकि ये जो हमारा इन्वर्टेड पिरामिड है, एक लेवल, दो लेवल, तीन, चार, पांच, तो पांच बार हमें इस लूप को चलाना है। तो इसका जो पहला काम है वो क्या होगा, जो पहला लूप है वो होगा इसके लेवल्स को प्रिंट कराने के लिए कि ये लूप कितनी बार चलेगा, पांच बार। पहला काम ये है। दूसरा काम क्या है कि हमें इसमें स्पेसेस को प्रिंट कराना है। पहले वाले में आप देखोगे कि हमने कोई स्पेस प्रिंट नहीं कराया, दूसरे वाले में हमने एक स्पेस को प्रिंट कराया, यहाँ पे हमने दो स्पेस प्रिंट कराए हैं, यहाँ पे हमने तीन स्पेस प्रिंट कराए और यहाँ पे हमने चार स्पेस को प्रिंट कराया। तो हमारा दूसरा काम क्या है, यानी दूसरा लूप हम किस लिए चलाएंगे, स्पेसेस को प्रिंट कराने के लिए। तो यहाँ पे जो हमारा दूसरा काम है वो किसके लिए, स्पेस को। तीसरा जो इंपॉर्टेंट काम है वो है इन स्टार्स को प्रिंट कराना। किसको, इन स्टार्स को प्रिंट कराना। और स्टार्स में हमारे लिए मेन टर्म क्या आ रहा है कि यहाँ पे सबसे पहले हम क्या देख रहे हैं कि यहाँ पे नौ स्टार्स हैं, फिर देख रहे हैं हम सात स्टार्स हैं, पांच है, तीन है, एक है। मतलब जो ऑड नंबर पैटर्न है एक, तीन, पांच, सात, नौ, ग्यारह, उस वे में हमें इसको स्टक करना है। तो वो चीज हम कैसे करेंगे, तो सिंपली यहाँ पे हम कोड पे ध्यान देते हैं। ये रहा इसका पूरा कोड और ये रहा पैटर्न। अब यहाँ पे देखो सबसे पहले हमने किया क्या है कि हमने एक लूप चलाया फोर का, जिसमें हमने लिया है i equal five और i greater than equal to one, i plus plus. आसान भाषा में ये लूप किस लिए है कि हमें ये जो पैरामीटर है वो पांच बार चलाना है, तो ये लूप चलेगा पांच बार, यानी पांच लेवल का ये पिरामिड होने वाला है। दूसरा लूप हम चलाते हैं यहाँ पे जे के साथ, जिसकी मदद से हम स्पेसेस को प्रिंट कराते हैं। ये जो स्पेस आप देख रहे हो, ये एक स्पेस, दो स्पेस, तीन स्पेस या चार स्पेस। तो स्पेस को प्रिंट कराने के लिए हमने जे का लूप चलाया और इन स्टार्स को प्रिंट कराने के लिए यहाँ पे हमने के का लूप चलाया है। और क्योंकि यहाँ पे हमें स्टार प्रिंट कराना है एक, तीन, पांच, सात, नौ इस पैटर्न में, इसके लिए हमने यहाँ पे एक छोटी सी इक्वेशन का यूज किया है जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हैं। अब इसी चीज को समझने के लिए हम स्टेप बाय स्टेप इसे करके देखते हैं, तभी और अच्छे से आपको क्लियर हो जाएगा। अब सिंपली ध्यान देते हैं आप कंप्यूटर स्क्रीन पे। यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि एक तरफ मैंने कोड एडिटर खोला है, जहाँ पे जो भी हमारा बेसिक सिंटैक्स है, HTML, head, body, script, ये चीज हमने लिखी है और आउटपुट अभी हमारा ब्लैंक है। सबसे पहले चीज क्या करते हैं कि हमें हमारा लूप चलाना है पांच बार, तो उसके लिए हमें कोड दे देते हैं। तो मैंने लिखा फोर और मैं लिखता हूँ I equal है फाइव के और आई जो है वो ग्रेटर देन है इक्वल वन तब तक, यानी कि पांच बार लूप चलना चाहिए, तो ग्रेटर देन और इक्वल वन दिया। और हर एक राउंड के बाद इसका एक लेवल डिक्रीमेंट हो जाएगा। इस राउंड में अगर आई की वैल्यू फाइव है तो अगले राउंड में फोर हो जानी चाहिए, फिर थ्री, फिर टू, फिर वन। तो यहाँ पे ये पांच बार हमें चलाना है, ये हमने मेंशन किया और यहाँ पे हमने curly bracket on curly bracket close किया। सबसे पहला काम हम क्या करते हैं कि जो हमें स्टार्स को प्रिंट कराना है, आपने देखा एक तीन पांच सात नौ, पहले हम उसे प्रिंट करा लेते हैं, उसके बाद उसमें स्पेसेस को हम इंसर्ट करेंगे। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ फोर, एक लूप ले लेते हैं के के नाम से, और मैंने लिखा के इक्वल है वन के, और मैं डालता हूँ जो के है वो लेस देन है इक्वल है आई के। आई क्या है फाइव है, यहाँ पे आप देख पा रहे हो, तो मैंने ये यहाँ पे डाला। और मैं डालता हूँ यहाँ पे कि जो के है वो हर एक राउंड के बाद प्लस प्लस हो जाएगा, तो ये हमने यहाँ पे डाल दिया। इसके बाद करली ब्रैकेट ऑन किया, करली ब्रैकेट क्लोज किया, और इसके अंदर हम अपना पूरा कोड करने वाले हैं। तो मैं यहाँ पे करता हूँ डॉक्यूमेंट डॉट राइट और यहाँ पे मैं स्टार को प्रिंट करा देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे लिखा स्टार और यहाँ पे इसको किया क्लोज, कंट्रोल एस करेंगे, यहाँ पे आएंगे, करेंगे रिलोड। अभी आ रहा है एक ही लाइन में, तो आपको पता है कि यहाँ पे इसको अलग अलग लाइन में लेने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको एंटर करना पड़ेगा। तो डॉक्यूमेंट डॉट राइट किया हमने और बी आर किया, कौन से वाले लूप में कर रहे हैं हम, ये फोर लूप में कर रहे हैं। देखो ये जो है इसमें इसका लूप बस यहीं तक है, तो इस लूप के बाहर आके हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, document dot write B R कर रहे हैं। अब ये क्या होगा, ये तरीके से आ जाएगा पांच चार तीन दो एक, लेकिन हमें क्या चाहिए एक तीन पांच सात नौ, मतलब ये एक है तो ये तीन होना चाहिए, ये पांच होना चाहिए, सात होना चाहिए, नौ होना चाहिए, फिर ग्यारह होना चाहिए, राइट। तो इसके लिए हम यहाँ पे एक इक्वेशन डालेंगे। वो इक्वेशन क्या है, हमने यहाँ पे लिखा टू और मल्टीप्लाई किया इस आई को, ठीक है, और यहाँ पे किया माइनस वन, इस पूरे को ले लेते हैं हम एक ब्रैकेट में। अब इसका मतलब आप समझना, देखो यहाँ पे आई की वैल्यू इस वाले लूप में क्या है, पांच है, आप यहाँ देख पा रहे हो पांच। अब ये पांच दो से मल्टीप्लाई होगा तो होगा दस, और माइनस वन किया तो क्या आ जाएगा, ये नौ आ जाएगा, तो यहाँ पे आएगा नौ। फिर जब इसकी वैल्यू कम होगी क्योंकि ये डिक्रीमेंट है तो पांच से होगा चार, तो यहाँ पे चार होगा, तो टू फोर जा हो गया एट, एट में से माइनस वन किया तो आया सेवन, तो यहाँ पे कितने आएंगे सेवन। इसके बाद फिर ये थ्री जब होगा तो टू थ्री जा हुआ सिक्स, माइनस वन यहाँ पे आ जाएगा फाइव। अब जैसे मैं इसको कंट्रोल एस करूंगा, यहाँ पे आके रिलोड करूंगा, आप देखेंगे यहाँ पे पहले वाले में कितना आ गया नौ, फिर सात, फिर पांच, फिर यहाँ तीन और फिर यहाँ पे एक। तो हमारा जो ऑलमोस्ट काम है वो यहाँ रेडी हो चुका है। अब हमें करना है स्पेस प्रिंट ताकि एक प्रॉपर पिरामिड शेप में आए। तो उसके लिए क्या करते हैं, हम दूसरा लूप लेंगे, यहाँ पे आते हैं, मैंने लिखा फोर और यहाँ पे लिया जे, जे इक्वल टू मैं यहाँ पे कर देता हूँ फाइव, क्योंकि मुझे स्टार्टिंग में यहाँ पे कम स्पेस लेना है। तो मैंने किया जे इक्वल टू फाइव और मैं बोल रहा हूँ कि जो जे है वो ग्रेटर देन होना चाहिए फाइव के, सॉरी फाइव नहीं, हम आई लिख देते हैं वेरिएबल। और यहाँ पे मैंने बोला जे जो है हर लूप के बाद डिक्रीज होगा। फिर यहाँ पे आए और फिर हमने इसको करली ब्रैकेट किया और यहाँ पे हम देंगे डॉक्यूमेंट डॉट राइट और यहाँ पे स्पेस दे देंगे डबल कोट्स के अंदर। तो एचटीएमएल में स्पेस कैसे देते हैं, and N B S P semicolon, और यहाँ डबल कोट्स हमने किया। ध्यान रहे कि यहाँ पे जो आप ये लिख रहे हो इसके पीछे में भी एक स्पेस होना चाहिए और आगे में भी एक स्पेस होना चाहिए, क्योंकि इसमें और इसके बीच में एक नेचुरल स्पेस होता है जो आप एंड एनबीएस पे देते हो तो उसके साथ आपको ये भी देना पड़ेगा, तभी वो काउंट होगा। जैसे मैं कंट्रोल एस करूंगा, यहाँ पे आऊंगा, रिलोड करूंगा, प्रॉपर इन्वर्टेड पिरामिड के शेप में ये आपको मिल जाएगा। अब देखो काम कैसे कर रहा है। यहाँ पे जे की वैल्यू मैंने ली है फाइव और आई की वैल्यू भी है फाइव। मैं यहाँ पे कंडीशन क्या देता हूँ कि जो जे है यानी कि फाइव है वो आई से बड़ा होना चाहिए। अब आई की वैल्यू भी फाइव है तो बड़ा तो हुआ नहीं, तो ये कंडीशन मैच नहीं होगी यहाँ पे, इसलिए यहाँ पे कोई भी स्पेस प्रिंट नहीं होगा। जब अगला राउंड आएगा इस वाले रो के लिए तो यहाँ पे जो आई है उसकी वैल्यू हो जाएगी फोर, क्योंकि यहाँ पे डिक्रीज होगा तो आई की वैल्यू ही फोर। और अब जो जे है यानी कि फाइव है वो क्या है, आई से बड़ा है, तो अब आई से बड़ा है तो यहाँ पे एक स्पेस प्रिंट करेगा। फिर जब अगला राउंड आएगा तो यहाँ पे हम क्या देखेंगे, आई की वैल्यू हो जाएगी थ्री, और अब जो जे है वो उससे दो लेवल बड़ा है तो यहाँ पे ये दो स्पेस को प्रिंट करेगा, एक और दो। इसी तरीके से अगले राउंड में तीन और फिर अगले राउंड में चार, और इस तरीके से जो आपका पूरा पिरामिड है वो यहाँ पे इजीली स्ट्रक्ट हो जाता है। I hope कि ये टर्म कैसे वर्क कर रहा है और कैसे आपको इसे कोड करना है वो आपको अच्छे से क्लियर हो गया हो। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.